नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalks. जहां एक तरफ दुनिया कोरोना से लड़ रही है, इसका कोई इलाज नहीं है, लाखों की तादाद में लोग मर चुके हैं, ऐसे में फोर्थ स्टेज का लंग कैंसर दो महीने में ठीक हो गया। भाई ऐसे अद्भुत चमत्कार सिर्फ बॉलीवुड के अंदर ही हो सकते हैं। देखो भैया, ये बॉलीवुड वाले, इनका काम है पिक्चर है बनाना, और किसी विद्वान ने कहा भी है कि जब तक इंडिया में सिनेमा है लोग चूतिया बनते रहेंगे। चूतिया बनाने में सिर्फ बॉलीवुड नहीं, मीडिया का भी बहुत बड़ा योगदान है। ये लोग ऐसे ऐसे आर्टिकल लिख देते हैं कि Sanjay Dutt ने हराया कैंसर को, वाह, वो भी दो महीने में कोकिलाबेन हॉस्पिटल में, वाह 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 वाह। यहाँ बड़े बड़े एक्टर अमेरिका तक जाते हैं, ठीक नहीं हो पाते हैं। Sanjay Dutt दो महीने में ठीक हो गए, वो भी तब जबकि पिक्चरों की शूटिंग भी करते रहे, वीडियो कॉलिंग भी करते रहे, दुनिया भर की भाषणबाजी भी देते रहे और इलाज भी हो गया। और वाह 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 वाह, क्या आसान है ना, मतलब है।
Oh my God! Wow!
अब यार ताज्जुब की बात देखिए कि बारह अगस्त दो हज़ार बीस को sadak 2 का ट्रेलर लॉन्च होता है। ट्रेलर लॉन्च हो इसके पहले ही Sanjay Dutt के कैंसर की न्यूज आ जाती है। मतलब सिंपैथी लेने की भर भर के निंजा टेक्निक चलाई इन लोगों ने। ये निंजा टेक्निक सिर्फ Sanjay Dutt ने नहीं, बच्चन परिवार ने भी चलाई थी। दस जुलाई को उनकी कोई वेब सीरीज आने वाली थी ब्रीथ, और बारह जुलाई को पूरा बच्चन परिवार हो गया कोरोना पॉजिटिव। लोग एक्चुअली you know दुआ करते हैं कि भाई जो झूठ जब बहाना बनाते ना, ऑफिस नहीं जाने का, बीमार हो गए, लोग उस समय भी डरते हैं यार कि झूठ बोल दिया, ये बुखार का, पेट दर्द का, कहीं सच में ना हो जाए। लेकिन ये बॉलीवुड के गर्दुल्ले डायरेक्ट कैंसर का एक्सक्यूज दे डालते हैं, हैं? उन्हें भी पता है कि पब्लिक बेवकूफ़ है। मैं पहले से कहता रहा हूँ, आप पिछले दो तीन महीने के सारे वीडियो उठा के देख लो, मैंने हर वीडियो में कहा है कि इनको इतना ओवर कॉन्फिडेंस इसलिए क्योंकि you know वो कुछ भी करे पब्लिक थिएटर में जाएगी, डायरेक्टली पैसा देगी और इन लोगों की दुकानें चलती रहेंगी। अक्षय कुमार का एक वीडियो वायरल हो रहा है कुछ साल पुराना, जहां वो कह रहे कि वैष्णो देवी जाते थे, वो दो तीन लाख का खर्चा करते थे, लेकिन उन्होंने कहा कि दो तीन लाख रुपए मंदिर में जाके खर्च करने से बेटर है किसी गरीब आदमी की मदद कर दो। वाह, तो फिर आप भी यही कीजिए ना, आप क्यों जाते हो थिएटर में फैमिली के साथ हजार दो हजार का खर्चा करना है। मैंने पिछले दो तीन महीने के वीडियो में हमेशा यही कहा, टीवी पे पिक्चर आएगी देख लेना, क्यों जाना थिएटर के अंदर है। वो जो पैसा आप थिएटर में दोगे अक्षय कुमार को, वो किसी गरीब इंसान को दे दो आप। आ, आमिर खान ने सत्यमेव जयते में बोला था कि क्यों बीस रुपए का दूध शिवलिंग पर चढ़ाना, वो बीस वो बीस रुपए का जो दूध है वो गरीब को पिला दो। तो सीधी सी बात है ना भाई, वो लोग जानते हैं कि पब्लिक बेवकूफ़ है, एंड पब्लिक को कोई कितना भी समझाए पब्लिक बेवकूफ़ है, पब्लिक जाएगी थिएटर में। ये खुद ये लोग कह रहे हैं कि भाई मंदिर मत जाओ, बीस रुपए का जो दूध है वो गरीब को पिलाओ, लेकिन ये ये क्यों नहीं बोलते कि भाई तुम थिएटर में मत आओ, हमारी फिल्में थिएटर में देखने मत आओ। ये लोग तो चीख चीख के कहते हैं कि आइए थिएटर में, go in a theatre near you and watch the movie on Friday. भर भर के प्रमोशन करते हैं, लोगों को बुलाते हैं, अट्रैक्ट करते हैं कि आइए थिएटर में फिल्में देखिए। वहां ये कभी नहीं बोलेंगे कि भाई थिएटर में क्यों आ रहे हो, क्यों पैसा वेस्ट कर रहे हो, ये पैसा किसी गरीब को खिला दो।
मैं पिछले दो तीन महीने से एक ही चीज़ आप सबसे कहता आ रहा हूँ, ये जो सिनेमा स्टार्स हैं, मूवी स्टार्स हैं, ये सिनेमा स्टार क्यों बने हैं? ये थिएटर्स की वजह से बने हैं, ठीक है। इनमें और टीवी स्टार्स में ज़मीन आसमान का अंतर है। टीवी स्टार्स को ये लोग इतनी औकात देते नहीं हैं। और सीधी सी बात है, किसी ने अगर पिक्चर बनाई है सौ करोड़, दो सौ करोड़, तीन सौ करोड़ में, तो जाहिर तौर पर उसे थिएटर से ही you know वो रिकवरी करनी पड़ेगी। कोई भी सैटेलाइट टीवी चैनल चालीस करोड़ या पचास करोड़ से ज़्यादा की डील क्रैक करेगा ही नहीं। तो ले देकर जब इनकी फिल्में आप थिएटर में नहीं जाएंगे देखने, इन्हें मजबूर होकर दो सौ करोड़ डेढ़ सौ करोड़ की पिक्चर टीवी पर डालनी पड़ेगी। और टीवी पर रिमोट हमारे हाथ में होता है, हम लोग अब तो सब you know हर घर में यही होता है, चैनल बदलते रहते हैं और चलते फिरते घूमते घामते पिक्चर देख डालते। कोई क्रेज ऐसा रहता नहीं कि नहीं पिक्चर आई रही है चलो साथ मिलकर देखते हैं, आगे पीछे आगे पीछे। सेट मैक्स पे तो सूर्यवंशम देख देख के मतलब वो भी पछता गई होगी। उसी तरह बाहुबली या फिर एवेंजर्स आती रहती है। तो कहने का मेरा मतलब है कि जो पहले दिन फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखने की जो भीड़ उत्साह होता है ना, वो ख़त्म कर दीजिए। वो जो पैसा अब इनकी पिक्चरों में डालने वाले हैं, वो पैसा किसी गरीब इंसान को खाना खिला दीजिए। इन्हीं के अंदाज में, अक्षय हो या आमिर खान हो, इनके अंदाज में क्यों पैसा वेस्ट करना, हुँ? किसी गरीब इंसान को खाना खिला दो। एक और बात कहना चाहूँगा कि जब जब जहाँ जहाँ मौका मिले बॉलीवुड वालों की पोल पट्टी खोलिए, चाहे Sanjay Dutt हो, ये बीमारी का बहाना बनाते हैं, भाई इसे कैंसर क्या उखाड़ लेगा इसका, जब ड्रग्स इसका कुछ उखाड़ नहीं पाया, तीन सौ साढ़े तीन सौ लड़कियों के साथ अफेयर करा, इसको एड्स ने नहीं टच किया, तो कैंसर क्या उखाड़ लेगा इसका, है? ऐसे लोग फिर you know victim card खेल जाते हैं। तरह तरह के लोग इनके बारे में इमोशनल लेटर लिखते हैं, ये जैसे कि इन्होंने देश को आज़ादी दिलाने के लिए बड़ी लंबी लड़ाई लड़ी हो ना, ऐसा इन्हें पोर्ट्रे किया जाता हो। बीट अमिताभ बच्चन, अक्षय कुमार, ये सब गर्दुल्ले हैं। इन्हें पता है कि पब्लिक इनके इमोशनल झांसे में आ जाएगी और थिएटर तरफ जाएगी। थिएटर तरफ मत जाइए। आपके घर में टीवी है, टीवी क्यों ले रखा है आपने, हैं? एंटरटेनमेंट के लिए लिया है ना, तो टीवी पर आएंगे, टीवी पर सीरियल आते हैं, खबरें आती हैं, मूवीज आती हैं। झक मराकर मजबूरी में ये लोग टीवी पर ही टूटेंगे। अभी अमेजोन, नेटफ्लिक्स, जगह जगह आप टेलीग्राम है, तमाम तरह की ऑप्शंस हैं। एम एक्स प्लेयर पे तो बिग बॉस भी आ जाता है नेक्स्ट डे, तो फ्री में देखने के बहुत सारी चीज़ें हैं, इन पर पैसा वेस्ट मत कीजिए, ठीक है। I hope message loud and clear है। चाहे आमिर खान की फिल्म हो, अक्षय की फिल्म हो, सलमान की फिल्म हो, किसी भी बॉलीवुड वाले की फिल्म हो, थिएटर में जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये लोग पब्लिक को एक नंबर का चूतिया समझते हैं। कुछ भी इमोशनल कार्ड खेल देंगे, बकवास कर देंगे, अपनी पिक्चर हिट कराने के लिए लोग किसी भी हद तक गिर सकते हैं, किसी भी हद तक गिर सकते हैं। ये आपका दिमाग खराब करेंगे कि मंदिर में पैसे मत चढ़ाओ या फिर शिवलिंग पर दूध मत चढ़ाओ, लेकिन इनकी फिल्मों में आके चढ़ावा जरूर चढ़ाओ। क्यों? क्योंकि वो नहीं करोगे तो आपको पाप लगेगा।
लेकिन लोग फिर भी जाएंगे, थिएटर खुल चुके, लोग फिर भी जाएंगे। मेरा निवेदन है, आपको इनकी फिल्में देखनी है, बहुत ऑप्शंस हैं देखने के, पैसा देकर डायरेक्टली इनको इनकरेज क्यों कर रहे हो? इन्हें इसी बात का भरोसा है कि कुछ भी करेंगे लोग आएंगे। इनकी इसी गलतफहमी को दूर करना है। आपका जो गुस्सा है, हर चीज़ को बॉयकॉट नहीं किया जा सकता। आपका जो गुस्सा है ना, शोले फिल्म का डायलॉग है, जब लोहा गर्म है मारो हथौड़ा। गुस्से को सही जगह इस्तेमाल करें तो फायदा है। आप हर चीज़ को ये बॉयकॉट वो बॉयकॉट ये बॉयकॉट वो बॉयकॉट, ऐसे नहीं काम चलेगा। जहां बॉयकॉट करना है ना वहीं करो करारा प्रहार, तब इम्पैक्ट अच्छा होता है। खैर ये मेरा नज़रिया है, आपके नज़रिया ऑब्वियसली अलग हो सकता है। कमेंट करें आप अपने ओपिनियन, क्या आपको नहीं लग रहा है कि एक तरफ कोरोना का कोई इलाज नहीं you know हो पा रहा है, जबकि सर्दी खांसी जुकाम बुखार है उसमें, और कैंसर वो भी फोर्थ स्टेज का बारह अगस्त को डिटेक्ट हुआ और अक्टूबर के महीने में ठीक भी हो गया। वाह, मतलब क्या मतलब क्या मतलब जितने बड़े बड़े साइंटिस्ट हैं वो क्या करें फिर, जॉब छोड़ दें हैं? वो लोग जो कैंसर के लिए सालों साल स्ट्रगल कर रहे हैं उनका कैंसर ठीक नहीं हो पाता है, सेकेंड स्टेज थर्ड स्टेज, और ये फोर्थ स्टेज में दो महीने में ठीक होगा। वाह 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 वाह, this is this is absolutely beyond science. मतलब कल से ऐसे ऐसे मीम्स बन रहे हैं <laughs> Sanjay Dutt के ऊपर कि हंस हंस के पेट में दर्द करने लग जाएगा। एनीवे, इस नोट पर ये वीडियो मैं करता हूँ खत्म। आप कमेंट करके बताएं आपके ओपिनियन। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करें DskTalks को अगर आपने नहीं किया है तो। आपने समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।